Hello students, myself Vishwajeet Chhatwani, I am a chartered accountant and assistant professor in government college. आप सबका स्वागत है ज्ञानदूत कार्यक्रम में। ये कॉलेज शिक्षा विभाग राजस्थान द्वारा प्रारंभ किया गया है और इसमें मैं आपको income tax पढ़ा रहा हूँ। आज का जो हमारा वीडियो रहेगा वो है असेसमेंट ऑफ इंडिविजुअल्स पे, यानी टैक्स कैलकुलेशन पे। इसमें हम ये समझेंगे कि एक Individual का असेसमेंट कैसे होता है और उसकी टैक्स कैलकुलेशन कैसे होती है। चलिए सर शुरू कर लेते हैं। देखिए, आपके सामने क्वेश्चन आएगा जो छोटी साइज़ का या बड़ी साइज़ का हो सकता है। जैसे अभी एक श्री देवाराम के लिए क्वेश्चन है, तो मैं क्वेश्चन पढ़ता जाऊंगा और हाथों हाथ बताता जाऊंगा कि उसका सॉल्यूशन क्या रहेगा। ठीक है, नीचे सॉल्यूशन मैंने लिख भी रखा है तो टाइम वेस्ट नहीं होगा। चलिए सर शुरू करते हैं। श्री देवाराम एक सार्वजनिक सीमित कंपनी में पैंतीस हज़ार रुपये प्रति माह के वेतन पर नियुक्त हैं। तो ये जॉब कर रहे हैं और उनकी सैलरी थर्टी फाइव थाउजेंड रुपया महीना है। अब अगर पैंतीस हज़ार रुपया सैलरी है तो बारह महीने का सैलरी हो गया चार लाख बीस हज़ार रुपया। तो इसे हम लिखेंगे इनकम फ्रॉम सैलरी में। मैं आपको बता देता हूँ, पूरा क्वेश्चन पढ़ लेंगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है। एंड then फिर क्या होगा, जैसे यहाँ पे नीचे नीचे लिखा है salary from a public limited company. तो मैं पहले सारे नियम बोल देता हूँ और फिर आपको ये प्रेजेंटेशन भी दिखा दूंगा। ठीक है, एक बार रिकैप हो जाएगा आपका। चलिए, तो मैं जस्ट बता रहा था कि देवाराम जी जॉब करते हैं और पैंतीस हज़ार महीने के हिसाब से इनकी सैलरी चार लाख बीस हज़ार है। वे अपने वेतन का दस परसेंट प्रमाणित भविष्य निधि में अंशदान करते हैं। अब इसका मतलब ये है कि जितनी इनकी सैलरी है उस जैसे चार लाख बीस हज़ार है तो उसमें से फोर्टी टू थाउजेंड बयालीस हज़ार रुपये ये कंट्रीब्यूट कर देते हैं रिकॉग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में। कंट्रीब्यूट करने का मतलब क्या, ये अपने एम्प्लॉयर से, यानी जहाँ ये जॉब करते हैं उनसे बयालीस हज़ार रुपये नहीं लेते। ठीक है, यानी चार लाख बीस हज़ार में से फोर्टी टू हटा दो तो ये शायद थ्री सेवेंटी एट थाउजेंड ही लेते हैं। ये जो बयालीस हज़ार रुपये अपने कटवा देते हैं, इसको, इसका आपको डिडक्शन मिलेगा, इसका आपको डिडक्शन मिलेगा एटी सी में जाके। तो रूल क्या हुआ कि जो एम्प्लॉय रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट करेगा या स्टैट्यूटरी प्रोविडेंट फंड में कंट्रीब्यूट करेगा उसे एटी सी का बेनिफिट मिलेगा। तो इसे बयालीस हज़ार का बेनिफिट एटी सी का मिलेगा। वन मोर थिंग, इसकी जब सैलरी इनकम चार लाख बीस हज़ार है उसमें से पचास हज़ार रुपये आपको डायरेक्ट माइनस करना है। ये स्टैंडर्ड डिडक्शन होता है, इसका सेक्शन सिक्सटीन ए होता है, तो आपको पचास हज़ार रुपये डायरेक्ट माइनस करना है। नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं, स्वयं के आवास की मकान की आय। उनको खुद का जो आ, उनका मकान है उससे नुकसान हुआ है, सोलह हज़ार माइनस में लिखा है। इसका नुकसान कैसे हो सकता है? देखिए, ऐसा हो सकता है कि इन्होंने अपना जो मकान है आ, उसके लिए लोन लिया हो और लोन लिया हो तो उसका ब्याज चुकाया हो तो जो ब्याज होता है उस वजह से आपका इनकम नेगेटिव हो सकता है। तो हाउस प्रॉपर्टी में सोलह हज़ार की नेगेटिव इनकम आ रही है। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है दीर्घकालीन पूंजीगत लाभ आकलित, यानी ये लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है और कंप्यूटेड है। इन्होंने मतलब जो भी प्लस माइनस करना होता है, जो भी इंडेक्सेशन बेनिफिट देना होता है वो कर लिया है। तो 96,000 इनका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है। अब मैं क्या करूंगा, ये जो सोलह हज़ार रुपये हाउस प्रॉपर्टी में माइनस वाले हैं उसे मैं इस 96,000 के साथ प्लस माइनस कर दूंगा, यानी माइनस के सोलह को वहां ले जाऊंगा। ठीक है, इससे क्या होगा, आपका लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन सोलह हज़ार कम हो जाएगा, 96 में से सोलह कम हो जाएगा, अस्सी रह जाएगा। इस चीज़ को क्या बोलते हैं, इस चीज़ को बोलते हैं set off and carry forward. By the way अभी जो अपन ने किया उसे अपन सेट ऑफ बोलते हैं। ठीक है, मैं बीच बीच में आपको क्वेश्चन का थोड़ा थोड़ा लुक दिखा देता हूँ। देखिए, आपको पहले अपने हाउस प्रॉपर्टी की इनकम लिखनी है, सेकंड नंबर पे देखिए, उसमें सोलह हज़ार रुपये लिखना है और फिर मैंने उसे सेट ऑफ कर दिया, मतलब मैंने सहारा दे दिया। सहारे देते ही वो शांत हो गया, माइनस की चीज़ शांत हो गई, लेकिन जिसने सहारा दिया उसके सोलह हज़ार रुपये कम हो गए। ठीक है, चलिए वापस देखिए क्वेश्चन में ऊपर। अच्छा, उसके बाद लिखा है कि अप्रैल 2020 में घुड़दौड़ का सकल इनाम। ठीक है, इन्होंने हॉर्स रेस पे दांव लगाया और इनका पच्चीस हज़ार का टोटल इनाम खुला है। सकल लिखा है मतलब पच्चीस हज़ार टोटल इनाम है। टोटल इनाम का मतलब ये है कि जब इन्होंने पैसे जीते होंगे तो तीस परसेंट टैक्स कटा होगा, जिसे टीडीएस बोलते हैं, और इनको जो पैसे मिले होंगे वो सत्रह हज़ार पाँच सौ मिले होंगे। पच्चीस हज़ार का थर्टी परसेंट काट के बाकी इनको सत्रह पाँच सौ मिले होंगे। लेकिन जब इनकी इनकम लिखी जाएगी तो इनकी इनकम में, सॉरी, इनकी इनकम में पूरा पच्चीस हज़ार रुपये ही लिखा जाएगा। यानी जब भी आपकी इनकम लिखी जाती है तो इनकम में आपकी पूरी इनकम लिखी जाती है, तो पच्चीस हज़ार रुपये आपकी इनकम लिखी जाएगी। बाय the way, जो आप हॉर्स रेस से कमाते हैं उसे कैजुअल इनकम बोलते हैं। कैजुअल इनकम वो होती है जिसमें थोड़ा आपका भाग्य का साथ आपको मिलता है, तो किस्मत से ही आपने जीता है कि जिस घोड़े पे आपने दांव लगाया वो जीत गया, तो ये कैजुअल इनकम अदर सोर्स में जाती है। ठीक है सर, अभी आपको पच्चीस हज़ार पूरे लिखने हैं। इसके बाद है सरकारी प्रतिभूतियों से ब्याज। आपने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में, आपने मतलब जिसके लिए अपन क्वेश्चन कर रहे हैं देवाराम जी के लिए, तो देवाराम जी ने गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में इन्वेस्ट किया, उनको ब्याज मिला, तो ये इनकी इनकम अदर सोर्स में मानी जाएगी। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में टीडीएस का लफड़ा नहीं होता। उप किराएदारी की आय, सब लेटिंग। सब लेटिंग क्या होता है कि इन्होंने कोई प्रॉपर्टी किराए पे ली और उसको ज़्यादा किराए पे चढ़ा दिया, खुद ने कम किराए पे ली और बाद में ज़्यादा किराए पे चढ़ा दिया, तो उन्होंने जो किराए का अंतर कमाया वो है उप किराया आय, सब लेटिंग इनकम, और ये इनकम भी इनकी अदर सोर्स में जाएगी। ठीक है, इसके अलावा एफ पॉइंट में लिखा है कि आईसीआई बैंक में बचत खाते से ब्याज, इनका बैंक में खाता है, वहां से इनको ब्याज मिला है बीस हज़ार रुपये। अब ध्यान दीजिएगा, बीस हज़ार रुपये ब्याज है, ये तो आपकी इनकम है।
लेकिन आपको एक डिडक्शन का ध्यान रखना है और वो डिडक्शन है A T T T A. कि सर ये डिडक्शन वगैरह हमें कैसे याद आएंगे? देखिए, आप पढ़ के जाएंगे एग्जाम हॉल में और असेसमेंट ऑफ Individual करते समय आपको पुराने सारे हेड जो एक से लेके पांच हेड होते हैं वो आपको आना चाहिए। Net of carry forward, deemed income, gross total income में से जो डिडक्शंस होते हैं उन सब की आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि जो लोग बचत खाते से ब्याज कमाते हैं उन पे ए टी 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 ए का डिडक्शन होता है, आपको वो डिडक्शन मिलेगा। ठीक है सर, तो चलिए, तो अपने को यहाँ पे क्या करना है, दस हज़ार नीचे लेस करना है। ऊपर पहले इनकम में बीस हज़ार जोड़ेंगे और फिर सत्रह हज़ार लेस करेंगे। चलिए मैं आप सबको दिखा देता हूँ, या बीच बीच में क्वेश्चन देखते रहें। क्वेश्चन बड़ा होता है, एक स्क्रीन पे आ नहीं पाता। आ, मैं कैपिटल गेन तक आपको बता चुका। फिर आपने अदर सोर्स में जो भी कमाया, जैसे हॉर्स रेस से कमाया, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज से कमाया, सब लेटिंग से कमाया, वो सब आपने जोड़ दिया। नीचे जो लिखा हुआ है वो डिडक्शंस है, है ना। पहले सारी इनकम जोड़ी जाती है और फिर डिडक्शंस आती है। तो एक जगह लिखा हुआ है ए टी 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 ए बीच में कहीं पे इंटरेस्ट ऑन सेविंग अकाउंट दस हज़ार रुपये, तो वो आपको डिडक्शन मिलेगा। चलिए वापस बात करते हैं ऊपर। गत वर्ष में उन्होंने निम्नलिखित भुगतान किए। उन्होंने पहला जो भुगतान किया है वो खुद का उन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस कराया है और चेक से दिया है पैसा। तो जो व्यक्ति अपना हेल्थ इंश्योरेंस कराएगा उसे एटी डी का बेनिफिट मिलेगा। हेल्थ इंश्योरेंस या मेडिकल इंश्योरेंस करवाने पे एटी डी का बेनिफिट मिलता है। ये बेनिफिट पच्चीस हज़ार तक होता है, सत्रह हज़ार का ये बेनिफिट लेना चाहते हैं, आराम से इनको मिल जाएगा। पेमेंट चेक से होना जरूरी है, यानी नॉन कैश तरीके से होना चाहिए, तो उन्होंने चेक से दिया है तो that's very good. सत्रह हज़ार की इनको डिडक्शन मिल जाएगी। उनके तीन पुत्र हैं जो स्कूल और कॉलेज में पढ़ रहे हैं। स्कूल और कॉलेज में उनकी ट्यूशन फीस के रूप में क्रमशः पंद्रह सौ रुपये, हज़ार रुपये और पाँच सौ रुपये प्रति माह का भुगतान कर रहे हैं। ओके, इनके तीन बच्चे हैं, तीनों या तो स्कूल में है या कॉलेज में है, और स्कूल या कॉलेज पढ़ाने के बदले जो पैसा लेता है उसे ट्यूशन फीस कहते हैं। इनमें से आपको दो बच्चे पिक करने हैं। ऐसा नहीं कि आपको पहला और दूसरा बच्चा ही पिक करना था, आपको वो दो बच्चे पिक करने हैं जिनकी ट्यूशन फीस ज़्यादा हो। तो एक पंद्रह सौ ले लो, एक हज़ार ले लो। तो पच्चीस सौ रुपये महीने का इनका जा रहा है, तो बारह महीने में इनका तीस हज़ार रुपये जा रहा है। इसकी इनको डिडक्शन मिलेगी एटीसी में। यानी ये व्यक्ति, देखिए देवाराम जी, पहले अगर आप देखिए पहले हिस्से में ये लोग जो कमा रहे हैं, ये जो कमा रहे हैं उसके बारे में आ रहा है। और अब ये जो लोग, अब जहाँ इनका पैसा खर्च हो रहा है, जैसे अभी देखिए इन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस पे पैसा खर्च किया तो उसका डिडक्शन मिलेगा, इन्होंने ट्यूशन फीस पे पैसा खर्च किया तब इनको डिडक्शन मिलेगा। इसके बाद इन्होंने नेक्स्ट पॉइंट में national saving certificate eighth issue purchase किया है, <clears throat> तो ये भी एटीसी का प्रोडक्ट है। आपने एटीसी का प्रोडक्ट खरीदा है इसलिए आपको तीन हज़ार का डिडक्शन यहाँ पे भी मिलेगा।
इसके बाद है फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम को प्रमोट करने के लिए इन्होंने राजस्थान गवर्नमेंट को दान दिया है। तो दस हज़ार का डोनेशन दिया है। डोनेशन देने पे एटी जी का बेनिफिट मिलता है। और जब आप डोनेशन देखते हैं तो उसमें दो तरह के होते हैं, लिमिट वाले और विदाउट लिमिट वाले। तो ये डोनेशन ऐसा है जो लिमिट वाला है। अगेन एटी जी में कौन सा क्या होता है इसके लिए आपको पिछले वीडियो देखने पड़ेंगे। तो ये लिमिट वाला डोनेशन है, तो इसमें आपकी लिमिट देख के आपको हंड्रेड परसेंट अलाउ किया जाएगा। तो इस पॉइंट में मैं थोड़ी देर बाद आता हूँ। दस हज़ार रुपये का अगर आपकी लिमिट होगी, अलाउ करेगी तो आपको दस हज़ार का पूरा बेनिफिट मिलेगा, और लिमिट अलाउ नहीं करेगी तो आपको थोड़ा कम बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा इन्होंने अपने बच्चे की हायर एजुकेशन के लिए एसबीआई से लोन लिया था, उस लोन का पुनर्भुगतान किया फोर्टी एट थाउजेंड, उसमें से इक्कीस हज़ार इन्होंने ब्याज का चुकाया। तो अगर आप एजुकेशन लोन लेते हैं तो आपको एटी ई का बेनिफिट मिलता है, सब्जेक्ट टू कि आप इंटरेस्ट पे करें। और फोर्टी एट थाउजेंड आपने चुकाया है, लेकिन इंटरेस्ट कंपोनेंट की ही डिडक्शन मिलती है, तो केवल आपको इक्कीस हज़ार रुपये की डिडक्शन मिलेगी। तो यहाँ पे कुछ डिडक्शंस मैंने डिस्कस किए, अभी दोहरा दूंगा मैं। अब इन्होंने हमसे पूछा है कि असेसमेंट ईयर 2021-22 के लिए उनकी कुल आय निकालिए और टैक्स पेबल की गणना कीजिए। यह मानिए कि देवाराम की आयु उनसठ वर्ष है, तो 59 ईयर के हैं, अभी ये सीनियर सिटीजन नहीं हुए हैं। आ, क्या फ़र्क पड़ जाता है? नॉर्मल नॉर्मल व्यक्ति अगर होता है तो ढाई लाख तक टैक्स नहीं लगता, और सीनियर सिटीजन होता है तो तीन लाख तक टैक्स नहीं लगता। और एक और बात है कि जहां वो जॉब करते हैं उन्होंने उसकी सैलरी में से साढ़े सात हज़ार रुपये टी डी एस काटा है, तो उनका दो पॉइंट पे टी डी एस कटा है। एक तो जब इन्होंने हॉर्स रेस जीती थी वहाँ टी डी एस कटा था, और एक इनके एम्प्लॉयर ने भी टी डी एस काटा है साढ़े सात हज़ार। चलिए अब अपन क्वेश्चन की तरफ थोड़ा सा आते हैं, प्रैक्टिकली में बताता हूँ आपको। देखिए पहले आपको अपने सारे सोर्सेज लिखने हैं। पांच सोर्सेज होते हैं, income from salary, income from house property, red colour में लिखे हुए हैं, इनकम फ्रॉम कैपिटल गेन और इनकम फ्रॉम अदर सोर्स। ठीक है, इनका कौन सा नहीं आया? इनका income from business and profession नहीं आया, ये बिजनेस प्रोफेशन करते नहीं है तो नहीं आया। तो आपने क्या किया, पांचों हेड की इनकम लिख ली, एक नेगेटिव इनकम थी हाउस प्रॉपर्टी में, उसे सेट ऑफ कर लिया। तो इसकी जो इनकम आ रही है वो आ रही है पाँच लाख अस्सी हज़ार। जैसे आप ग्रॉस टोटल इनकम स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ग्रॉस टोटल इनकम आ रही है पाँच लाख अस्सी हज़ार। इसमें से उनको डिडक्शन मिलेगा एटीसी का। क्यों मिला? क्योंकि इन्होंने रिकॉग्नाइज प्रोविडेंट फंड में पैसा कंट्रीब्यूट किया, बच्चे की ट्यूशन फीस पे की और नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट जो पोस्ट ऑफिस में मिलता है वो उन्होंने परचेज किया, इसलिए इनको एटीसी का बेनिफिट मिला। एटीडी का बेनिफिट क्यों मिला? क्योंकि इन्होंने हेल्थ इंश्योरेंस करवाया और उसका पैसा चेक से दिया। एटीई का बेनिफिट क्यों मिला? क्योंकि इन्होंने हायर एजुकेशन इंटरेस्ट पे किया है लोन लेने पे।
एटी टी टी ए का बेनिफिट क्यों मिला? जब भी आपके पास सेविंग अकाउंट का इनकम आएगा तो दस हज़ार रुपये तक का डिडक्शन होगा। इसके अलावा इन्होंने डोनेशन दिया है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, आपको इनकी जो ग्रॉस टोटल इनकम है जो कि आपको पाँच लाख अस्सी हज़ार दिखाई दे रही है वो लेनी है। इस पाँच लाख अस्सी हज़ार में से जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है वो माइनस करना है। देखो मैंने यहाँ पे तरीका लिख रखा है, ग्रॉस टोटल इनकम में से आपको long term capital gain minus करना है और बाकी के जो डिडक्शन है, मतलब हम अभी एटी जी पे खड़े हैं तो एटी जी के अलावा इस क्वेश्चन में क्या है, एटी सी है, एटी डी है, एटी ई है, एटी टी टी ए है। तो आपको ये चार deduction one two three four, ये चार डिडक्शन आपको लेस करने हैं। ये चार डिडक्शन आपने लेस कर दिए तब आपका जो फिगर आया है, सॉरी, तो ये चार डिडक्शन लेस करने के बाद जो आपका अमाउंट आया है वो है तीन लाख सतहत्तर हजार। कि सर समझ नहीं आता, ग्रॉस टोटल इनकम में से टी टी आई में से L T C G minus करो, बाकी के डिडक्शन माइनस करो, कर लिया। अब उसका दस परसेंट निकालो, निकाल लिया, वो आया है सैंतीस हज़ार सात सौ, thirty seven thousand seven hundred. कि सर ये क्या है? ये आपकी डोनेशन देने की लिमिट है। अच्छा, इससे ज़्यादा डोनेशन आप नहीं दे सकते इस क्वेश्चन के हिसाब से। अब आपने तो वैसे ज़्यादा डोनेशन दिया ही नहीं है, आपने तो केवल फैमिली प्लानिंग के लिए केवल दस हज़ार का डोनेशन दिया है, तो आपने जो डोनेशन दिया है वो विद इन द लिमिट दिया है, तो आपको दस हज़ार का पूरा बेनिफिट मिलेगा। अगर बाय the way आपने चालीस हज़ार का दान दिया होता तो आपको सैंतीस हज़ार सात सौ का बेनिफिट मिलता, अभी आपको बेनिफिट केवल दस हज़ार का मिलेगा। ठीक है, अब ये सारे डिडक्शंस हो गए। ग्रॉस टोटल इनकम में से डिडक्शन हटाने के बाद जो आता है उसे बोलते हैं टोटल इनकम। पहले जीटीआई आता है, फिर डिडक्शंस आते हैं और फिर टीआई आता है, और इसका टीआई पाँच लाख से कम है, गौर कीजिए इसका टीआई चार लाख सैंतालीस हज़ार रुपये है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। अब, अब अपन इसका टैक्स निकालेंगे तो क्या करना पड़ेगा टैक्स के लिए, देखो यहाँ से ऊपर इसकी जो, इसकी जो इनकम चार लाख सैंतालीस हज़ार रुपये है, इस इनकम का ब्रेकअप करेंगे। इसमें से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को अलग करेंगे, कैजुअल इनकम को अलग करेंगे और नॉर्मल इनकम को अलग करेंगे। तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है उस पर लगेगा बीस परसेंट टैक्स, जो कैजुअल इनकम है उस पर लगेगा तीस परसेंट टैक्स, और बाकी की इनकम में देखा जाएगा। तो पहले मैंने अस्सी को अलग कर लिया और बीस को अलग कर लिया, तो आपका, आपका, अ, कहें चार लाख सैंतालीस हज़ार में से अस्सी हज़ार का एल टी सी अलग हो गया, पच्चीस हज़ार का कैजुअल इनकम अलग हो गया। अब आपके पास इसके अलावा चार सौ सैंतालीस में कैसे करेंगे, चार सौ सैंतालीस में से अस्सी अलग कर दो, पच्चीस अलग कर दो, पीछे तीन सौ बयालीस बचेगा। वो जो तीन लाख बयालीस हज़ार बचा है उसमें से जो ढाई लाख रुपए है उसमें ढाई लाख में आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट ध्यान दीजिएगा। उसमें जो पहला ढाई लाख है उस पर आपको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है, और जो ढाई लाख के अलावा है उस पर आपको पाँच परसेंट टैक्स देने की ज़रूरत है। तो इस तरह से आपका सोलह हज़ार टैक्स बना लॉन्ग टर्म गेन की वजह से, साढ़े सात हज़ार टैक्स बना कैजुअल इनकम की वजह से, और नाइन्टी टू थाउजेंड पे आपका टैक्स बना चार हज़ार छः सौ, तो आपका टैक्स बना अट्ठाईस हज़ार सौ। इसमें से आपको साढ़े बारह हज़ार रुपये की रिबेट मिल जाएगी, क्योंकि जिनकी इनकम पाँच लाख से कम होती है उनको साढ़े बारह हज़ार तक की रिबेट मिलती है, साढ़े बारह हज़ार रुपये माफ़ हो जाता है। इसे हम कहते हैं कि जो स्मॉल टैक्स पेयर हैं जिनकी इनकम पाँच लाख से कम है उनके लिए साढ़े बारह हज़ार का रिबेट है, वो लेस कर देंगे। इसके बाद इसके बाद चार परसेंट जोड़ा जाएगा, आपकी जो टैक्स बनेगी उसमें चार परसेंट जोड़ा जाएगा हेल्थ एंड एजुकेशन के नाम पे, ठीक है। तो इस हिसाब से आपका सोलह हज़ार दो सौ चौबीस रुपये टैक्स बनता है। अब आप ये कहेंगे सर टैक्स तो मैं कटवा चुका, जब मैंने हॉर्स रेस जीती थी तो मैंने तीस परसेंट टैक्स कटवाया था, जब मैंने बॉस से सैलरी ली थी तो वहाँ मैं टैक्स कटवा चुका। तो आपने जितना टैक्स कटवाया उसका समायोजन यहाँ पे होगा लास्ट में आके, तो पंद्रह हज़ार रुपये आपका लेस हो जाएगा। और अब आपका जो नेट टैक्स बनेगा, नेट टैक्स बनेगा वो है एक हज़ार दो सौ चौबीस रुपया, एक हज़ार दो सौ चौबीस रुपया। तो इसमें से आप चार रुपये छोड़ दो, क्योंकि दस रुपये तक राउंड ऑफ होता है, राउंड ऑफ का रूल होता है, तो आप चार रुपये छोड़ दो। पहले पैसे अगर हो, पैसे में आया हो तो पैसे तो वैसे ही छोड़ देना, और जो टैक्स आया है अगर वो पाँच रुपये है या पाँच रुपये से ज़्यादा है तो वो आगे की तरफ राउंड ऑफ होगा, और अगर वो पाँच से कम है तो पीछे की तरफ राउंड होगा, ऑफ होगा। तो बारह सौ चौबीस की जगह आपको बारह सौ बीस लिखना है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। और ठीक है सर, आपको नियम सारे आने चाहिए। अगर आपको डिफरेंट डिफरेंट हेड्स में जो अपन ने नियम सीखे हैं वो अगर आप बिल्कुल यहाँ तरीके से अप्लाई करते हैं, डिडक्शंस का अच्छे से ध्यान रखते हैं, तो आप अपना सही टैक्स कैलकुलेट कर पाएंगे। अभी मैं आपको दो तीन क्वेश्चन छोटे छोटे और कराऊंगा। चलिए सर, चलिए अब अपन थोड़े से छोटे क्वेश्चन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपने काफ़ी बड़ा सा झेला, लेकिन अब जो क्वेश्चन है वो छोटे छोटे स्पेसिफिक है, मुझे उसमें कुछ पॉइंट समझाने हैं, उस पर मैं बात कर लेता हूँ। जैसे एक निवासी व्यष्टि हैं आनंद, उनकी गत वर्ष के लिए आय का विवरण इस प्रकार से दे रखा है, ठीक है। आप उनका कर दायित्व ज्ञात कीजिए यदि उन्होंने सार्वजनिक भविष्य निधि में नौ हज़ार रुपये जमा कराए हों। तो कुछ बेसिक डिटेल आपको समझनी चाहिए। जैसे ये जो पर्सन है उनका नाम आनंद है और वो बेसिकली Individual है और वो एक रेजिडेंट Individual है, ठीक है। और उन्होंने बताया कि उन्होंने पब्लिक प्रोविडेंट फंड पीपीएफ जिसको शॉर्ट में कहा जाता है, नौ हज़ार रुपये जमा कराए। और मैंने कहा क्या करते हैं सर आप, तो उन्होंने कहा मैं बिजनेस करता हूँ, वहाँ से तो मुझे खैर तीस हज़ार का नुकसान हुआ है। मैंने कहा सर कोई बात नहीं, सेट ऑफ हो जाएगा। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन मकान से छः हज़ार रुपये कमाया और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कीमती रत्न यानी प्रीशियस स्टोन को बेचने से कमाया। तो बेसिकली उसने कहा कि दो जगह से उसने कमाया है, तो जो बिजनेस हेड है उसमें तो उसको नुकसान है और मकान को बेचने से शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है और प्रीशियस स्टोन को बेचने से लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है। तो अपने को क्या करना, पहले तो इसको एज it is लिख देना, ये जो भी फिगर ये बता रहे हैं उनको अपन को लिख देना, ठीक है ना। आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं माइनस का तीस, छः और पाँच सौ अठारह, ये सब लिखा हुआ है। उसके बाद मैंने चाहूँ, यानी मैं इन द सेंस अपन लोग चाहें तो बिजनेस का loss short term capital gain से सेट ऑफ कर सकते हैं और चाहें तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से सेट ऑफ कर सकते हैं, अपना चॉइस है। क्या करना चाहिए, एक मैं आपको जनरल सजेशन देता हूं कि अगर आपकी इनकम बड़ी इनकम है, that is आपकी इनकम दस लाख के ऊपर जा रही है, तो आपको नॉर्मल इनकम से सेट ऑफ करना चाहिए। रूल दोबारा, अगर आपकी टोटल इनकम 10 लाख को क्रॉस कर रही है, मैं असेसमेंट ईयर 2021-22 की बात कर रहा हूँ, 10 लाख को क्रॉस कर रही है तो आपको नॉर्मल इनकम से सेट ऑफ करना चाहिए। और अगर 10 लाख के नीचे है तो आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से सेट ऑफ करना चाहिए। तो इस क्वेश्चन में मैं लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से सेट ऑफ कर रहा हूँ। तो इसका क्या मतलब हुआ, तीस हज़ार रुपया मैं एल टी सी जी में से माइनस कर दूंगा, इससे आपकी जो बिजनेस की इनकम है वो जीरो हो जाएगी। पहले माइनस में चल रही थी, सेट ऑफ के बाद वो जीरो हो जाएगी, और सेट ऑफ करने के बाद आपकी, अ, इनकम यहाँ पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन की कम होके चार लाख अट्ठासी हजार रह जाएगी। यहाँ तक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं था, क्वेश्चन अब इंपॉर्टेंट है। तो फोर नाइन्टी फोर थाउजेंड आपका इनकम आ गया, ठीक है। अब फाइनल आप अपनी स्क्रीन पे देख लीजिए, छह हजार का शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन है और after plus minus L T C G four eighty eight का है, ठीक है। फोर नाइन्टी फोर थाउजेंड का आपका ग्रॉस टोटल इनकम चल रहा है। अब आप ये चाहेंगे कि मुझे नौ हज़ार का डिडक्शन मिले, आनंद हमसे चाहेगा कि नौ हज़ार का डिडक्शन मिले। Why? Because he deposited amount in PPF, तो he will be claiming for eighty C. अब इसमें एक बहुत खास नियम होता है कि जो डिडक्शंस होती हैं वो आप एल टी सी जी में से क्लेम नहीं कर सकते और ना ही आप वो कैजुअल इनकम में से क्लेम कर सकते हो। मतलब इसने नौ हज़ार चाहा तो सही, लेकिन मेरे पास नौ हज़ार है ही नहीं, मेरे पास केवल छः हज़ार रुपये पड़े हैं एस टी सी जी में, मैं उसमें से डिडक्शन दे सकता हूँ। एल टी सी जी के फोर एटी एट में से हम डिडक्शन दे ही नहीं सकते। तो ये भले ही लाख चाहे इसको नौ हज़ार का डिडक्शन मिलना चाहिए, लेकिन इसे केवल डिडक्शन अभी छः हज़ार का ही मिल पाएगा। तो ये इसका सबसे क्रूशियल पॉइंट था, क्योंकि जनरली बच्चे को बस इतना याद रहता है, जनरल स्टूडेंट को, <clears throat> कि पीपीएफ में क्या लगेगा, कि एटीसी लगेगा, एटीसी लगेगा तो उसका लिमिट कितना है कि वन फिफ्टी है, ये तो बंदा नौ हज़ार मांग रहा है। इसके नौ हज़ार मांगने से भी कुछ नहीं होता, हमारे पास नौ हज़ार है ही नहीं। इस क्वेश्चन में केवल छः हज़ार मिलेगा, ठीक है। अब तो समझ में आ रहा है, थोड़ा मैं डबल डबल बोल रहा हूँ तो आप बोर भी हो रहे होंगे, बट मैं चाहता हूँ कि आपके समझ आ जाए। <clears throat> ये छः हज़ार रुपये लेस करने के बाद आपके पास फोर एटी एट बचा। अब आप ध्यान से देखिए, जो फोर एटी एट है ये है आपका टोटल इनकम, और आपका टोटल इनकम केवल और केवल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन से बना है। आपका बाकी सारा इनकम खत्म हो गया, जो अभी बचा हुआ है वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन है। यहाँ से दूसरा इंपॉर्टेंट रूल समझ में आना चाहिए। <clears throat> जनरली बच्चा सोचता है कि लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पे बीस परसेंट टैक्स लगेगा, ये बात सही है, लेकिन इस क्वेश्चन में आपकी अदर इनकम क्या है, जीरो है। अगर आपकी अदर इनकम जीरो है तो आप लगाएंगे शिफ्टिंग का रूल। <clears throat> एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल होता है कॉल्ड शिफ्टिंग रूल, वो आप अप्लाई करेंगे। मैंने इसके ऊपर पीछे वीडियो बना रखा है तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। इसमें आपको क्या करना है, ढाई लाख पास में शिफ्ट करने हैं। तो इससे क्या होगा, आपके ढाई लाख यहाँ एल टी सी जी में से कम हो जाएंगे, ठीक है। आप देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पे फोर एटी एट में से ढाई चला गया है, टू थर्टी एट रह गया है। और वहां पे इनकम शिफ्ट होने के बाद भी वहां पे आपका टैक्स जीरो ही रहेगा, क्योंकि अदर इनकम ढाई लाख तक एग्जेम्प्ट होती है। तो एक तरह से शिफ्टिंग जो है वो एक तरह से टैक्स सेविंग टूल है, आप अपना टैक्स बचा सकते हैं। तो वहाँ ढाई लाख शिफ्ट कर दीजिए, यहाँ आपका ढाई लाख कम हो जाएगा, फिर आराम से आप बीस परसेंट टैक्स भरिएगा। इसके बाद आपको याद रख के रिबेट क्लेम करना है। रिबेट कब क्लेम करना होता है? असेसमेंट ईयर 21-22 जो चल रहा है उसका रूल ये है कि साढ़े बारह हज़ार तक आप रिबेट क्लेम कर सकते हैं, सब्जेक्ट टू आपकी टोटल इनकम पाँच लाख से नीचे होनी चाहिए। इस पट्टे की, इस असेसी की टोटल इनकम पाँच लाख से नीचे है तो ये आराम से रिबेट कैलकुलेट कर सकता है। और इसके बाद एक बार रिबेट के साढ़े बारह हज़ार कैलकुलेट करने के बाद, सैंतालीस हज़ार छः सौ में से साढ़े बारह हज़ार लेस करने के बाद आपकी टैक्स लाइबिलिटी पैंतीस हज़ार सौ रुपये आ जाएगी। लास्ट में आपको चार परसेंट जोड़ना है हेल्थ एंड एजुकेशन के नाम पे, याद से चार परसेंट आपको ऐड करना है और आपका फाइनल आंसर आएगा वो है हज़ार पाँच सौ रुपये। ठीक है, this will be answer. Shifting को समझने के लिए अपन एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, इससे डेफिनेटली आपका वापस रिवीजन भी हो जाएगा और आपको क्लियर भी हो जाएगा। तो अब के बाद क्वेश्चन में एक निवासी व्यक्ति हैं भारत में, उनका नाम है अरुण। उनके लिए हमें टैक्स लायबिलिटी पता करनी है। तो बेसिकली अरुण एक Individual रेजिडेंट है और उसने बताया कि long term capital gain from house property. तो मैंने बोला सर क्या आप कैसे कमाते हैं? तो उसने कहा एक प्रॉपर्टी थी, मैंने उसे बेच दिया और मैंने चार लाख कमाए। Very good, L T C G. इसके अलावा उसने बताया interest on saving bank deposits, कि मेरे बचत खाते में पैसे जमा हैं, वहाँ से मैंने ब्याज कमाया चालीस हज़ार रुपये का। तो मैंने कहा सर बिल्कुल अच्छी बात है। तो चालीस हज़ार इसकी इनकम मानी जाएगी अदर सोर्स में, जो इंटरेस्ट की इनकम होती है वो अदर सोर्स में आती है। और आपको दस हज़ार का डिडक्शन मिलेगा, एटी टी टी ए के तहत आपको दस हज़ार तक का डिडक्शन मिलेगा। बाय the way अगर ये सीनियर सिटीजन होता तो एटी टी टी बी होता और तब आपका डिडक्शन पचास हज़ार तक का होता। बट राइट now question में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है अबाउट the age, या ये सिक्सटी ईयर का है या सीनियर सिटीजन है, तो फिर आपको सिंपली आपको दस हज़ार का डिडक्शन देना है। इसके अलावा इसने कंट्रीब्यूट किया है पब्लिक प्रोविडेंट फंड में, तो इसको एटीसी का बेनिफिट मिलेगा। इसने किसी बैंक में या किसी भी पोस्ट ऑफिस में पीपीएफ खाता खुलवाया है, ग्यारह हज़ार जमा कराए हैं, इसको एटीसी का बेनिफिट मिलेगा। अब अपन इसकी स्क्रीन पे देख लेते हैं इसको क्वेश्चन को। देखिए सबसे पहले इन्होंने लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कमाया, अदर सोर्स की इनकम का कमाई वो उनकी लिख ली। आपको ध्यान रखना है कि आप जो डिडक्शंस लेंगे वो आप एलटीसीजी में से नहीं ले सकते, यानी अवेयर रहिएगा कि आप इस क्वेश्चन में जो स्क्रीन पे देख रहे हैं उसमें आप चालीस हज़ार तक के डिडक्शन ही ले सकते हैं। बाय the way इनको इतने डिडक्शन नहीं चाहिए, वो ग्यारह हज़ार रुपये ए टी सी में मांग रहे हैं और ए टी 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 ए में वो दस हज़ार मांग रहे हैं, तो इक्कीस हज़ार का डिडक्शन इनको आराम से मिल जाएगा। और डी टी आई में से डिडक्शन हटाने के बाद आपका टोटल इनकम आएगा। और अब यहाँ से आपको बहुत अलर्ट हो जाना है, आपकी जब टोटल इनकम आ जाएगी तो आप टोटल इनकम को सेग्रीगेट करोगे, यानी आप उसे अलग अलग करोगे। अब आप देखो इस चार उन्नीस के अंदर L T C G component कितना है, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना है, तो चार लाख है, और बाकी की इनकम कितनी है तो उन्नीस हज़ार है। ठीक है, चार लाख अलग है और उन्नीस हज़ार रुपये अलग है। अब आपको क्या करना है, आपको अपनी इनकम को शिफ्ट करना है, इनकम को एलटीसीजी से नॉर्मल इनकम की तरफ शिफ्ट करना है। कितना शिफ्ट करना है? एग्जेम्पशन लिमिट तक। एग्जेम्पशन लिमिट कितना होता है? ढाई लाख रुपए। तो ढाई लाख रुपए तक उसे पहुंचाना है। पिछली बार तो जीरो था क्वेश्चन में, अदर इनकम जीरो था, तो आपने ढाई लाख शिफ्ट किया था, लेकिन अब के बाद उन्नीस हज़ार का फिगर है तो आपको two thirty one thousand shift करना है। Two thirty one thousand shift करने से क्या होगा? वो अदर इनकम आपका ढाई लाख हो जाएगा, जिस पर टैक्स लायबिलिटी जीरो ही रहेगा, जीरो ही रहेगा, और टू थर्टी वन आपका एलटीसीजी में से हट जाएगा। तो आपका यहाँ पे लेफ्ट हैंड लेफ्ट साइड पे देखिए, चार लाख में से टू थर्टी वन शिफ्ट हो गया, तो अब आपके पास वन सिक्सटी नाइन थाउजेंड बचेगा। एलटीसीजी पे सेक्शन एक सौ बारह लगता है और बीस परसेंट टैक्स लगता है, वो बीस परसेंट आप टैक्स निकाल लीजिएगा। उसमें आप रिबेट का ध्यान रखिएगा, चूंकि आपके इस क्वेश्चन में इनकम पाँच लाख के नीचे है तो आपको रिबेट मिलेगा, साढ़े बारह हज़ार तक का रिबेट है, वो आप लेस कर लीजिएगा। उसके बाद आपको नीचे आना है और अपना चार परसेंट उसके अंदर ऐड करना है हेल्थ एंड एजुकेशन के नाम पे, और लास्ट में फाइनल आंसर देने से पहले राउंड ऑफ करना है। तो बाईस हज़ार एक सौ बावन रुपया है तो आप दो रुपये छोड़ सकते हैं और अप्रॉक्सीमेट बाईस हज़ार एक सौ पचास रुपये आपका आंसर बनेगा। तो these are the some small rules, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आप समझेंगे। बस मैं अब इस वीडियो में एक क्वेश्चन और कराऊंगा, that will be on agriculture income, फिर इसके बाद ऑफ। चलिए सर लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें मिस्टर शर्मा हैं, उनके टैक्स लायबिलिटी की गणना करनी है। सबसे पहले इनका डेट ऑफ बर्थ दे रखा है कि दो अप्रैल उन्नीस सौ सत्तर को ये पैदा हुए। तो हम जब बात कर रहे हैं प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी वन की, यानी दो हज़ार बीस इक्कीस, यानी वो समाप्त होता है कब? इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को। तब तक हम इनकी आयु देखेंगे तो तब तक इनकी आयु आप गिनेंगे तो करीबन करीबन पचास साल या इक्यावन साल की इनकी एज होगी। तो सिक्सटी ईयर तक अगर एज रहती है तो वो सीनियर सिटीजन नहीं माना जाता। साठ को टच कर लेता है या साठ से ज़्यादा होता है तो वो सीनियर सिटीजन माना जाता है। तो बेसिकली ये एक ऑर्डिनरी रेजिडेंट का क्वेश्चन है जो सीनियर सिटीजन नहीं है। अब आते हैं, इन्होंने कपड़ा व्यापार से कमाया पैसा तो ये इनकी बिजनेस इनकम है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कमाया बिल्डिंग बेच के तो ये एलटीसीजी में चला जाएगा। एग्रीकल्चर इनकम है, एग्रीकल्चर इनकम जनरली आपको याद होगा कि एग्जेम्प्ट होती है, लेकिन हकीकत ये है कि एग्रीकल्चर इनकम का एडजस्टमेंट करना पड़ता है। अगर वो फिगर पाँच हज़ार को क्रॉस करता है तो आपको उसका एडजस्टमेंट करना पड़ता है। कब करेंगे सर? टोटल इनकम के बाद करेंगे। कैसे करेंगे यही बताने के लिए क्वेश्चन लिया है मैंने, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने जीवन बीमा प्रीमियम चुकाया है, इसके लिए इनको एटीसी का बेनिफिट मिलेगा। चलिए सर, अब इस क्वेश्चन को मैंने ओरल तो बता ही दिया, अब आप प्रैक्टिकल होते हुए देख लीजिए। सबसे पहले बिजनेस की इनकम और long term capital gain income आ गई, ठीक है। उसके बाद एटीसी का बेनिफिट डेढ़ लाख तक होता है, इन्होंने तो एक लाख रुपए चुकाया है तो एक लाख का बेनिफिट मिलेगा। और उसके बाद इनकी जब टोटल इनकम आ जाएगी वैसे आपका क्या होता है, टोटल इनकम के बाद टैक्स कैलकुलेशन शुरू हो जाता है, लेकिन जिस क्वेश्चन में एग्रीकल्चर इनकम हो और पाँच हज़ार से ज़्यादा हो तो आपको उसे एडजस्ट करना पड़ेगा और एडजस्ट करने से जो इनकम बनेगी उसे बोलेंगे एग्रीगेट इनकम। एग्रीगेट इनकम तो टोटल इनकम छः पैंसठ है, स्क्रीन पे देखिए, और इसके अंदर एग्रीकल्चर इनकम यानी कृषि आय को जोड़ेंगे तो आपकी एग्रीगेट इनकम हो गई छः पिचासी। थोड़ी देर के लिए मानिए कि छः पिचासी आपकी आय है। अब छः पिचासी की आय में पैंसठ हज़ार का तो एल टी सी जी है, तो उसे अलग कर लीजिए क्योंकि उसकी टैक्स रेट अलग है और वो बीस परसेंट है। पैंसठ हज़ार को अलग कर लीजिए और छः सौ पचासी में पैंसठ को अलग करके बाकी छः सौ बीस को अलग कर लीजिए। देखिए स्क्रीन पे छः सौ पचासी में से पहले पैंसठ अलग हो गया और बाद बाद का जो छः लाख बीस हज़ार है उसे डिफरेंट स्लैब में डिस्ट्रीब्यूट कीजिए। पहला स्लैब ढाई लाख का होता है, दूसरा स्लैब ढाई लाख होता है और उसके बाद जो बचता है एक और स्लैब पाँच लाख का होता है। तो पहला ढाई लाख जीरो, दूसरा ढाई लाख पाँच परसेंट और उसके बाद आपका एक लाख बीस हज़ार और बचता है। सिक्स ट्वेंटी में से पाँच लाख हटा दो तो वन ट्वेंटी बचता है। उस पर आपको सॉरी उस पर आपको बीस परसेंट के हिसाब से टैक्स देना है, ठीक है। तो जीरो, साढ़े बारह हज़ार और चौबीस हज़ार, इस तरह से आपका टैक्स बन रहा है साढ़े छत्तीस हज़ार। नॉर्मल इनकम पे आपका टैक्स बन रहा है छत्तीस हज़ार पाँच सौ और एल टी सी जी का टैक्स बन रहा है तेरह हज़ार। टोटल टैक्स हो गया आपका उनपचास हज़ार पाँच सौ। अब यहाँ आके, यहाँ आपके वापस आपको माइनस करना है। क्या माइनस करना है? टैक्स ऑफ एग्रीकल्चर इनकम। पहले हमने एग्रीकल्चर इनकम को जोड़ा और अब हम उसका टैक्स माइनस करेंगे। कैसे माइनस करेंगे? ढाई लाख रुपए बेसिक लिमिट होती है, उसमें बीस हज़ार आप एग्रीकल्चर इनकम का जोड़िए। तो आपने पहले तो बीस हज़ार को जोड़ा था टोटल इनकम के अंदर, ध्यान दीजिए, पहले ऊपर आपने बीस हज़ार जोड़ा था टोटल इनकम के अंदर और अभी आप बीस हज़ार को जोड़ रहे हो बेसिक लिमिट जो ढाई लाख की है उसके अंदर, ठीक है। तो बीस हज़ार पे टैक्स कितना बनेगा? बीस हज़ार पे टैक्स बनेगा पाँच परसेंट की रेट से एक हज़ार रुपये, तो आपका एक हज़ार रुपया कम हो जाएगा। तो कई बार कहने वाले कहते हैं कि एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स तो लगता नहीं है, वो तो फ्री हो जाता है, पहले टैक्स जुड़ जाता है फिर टैक्स माइनस हो जाता है, लेकिन ऐसा है नहीं, क्योंकि जब वो जोड़ जुड़ता है तो प्रायः अलग रेट से होता है और नीचे जो लेस होता है वो अलग रेट से होता है। जैसे इस क्वेश्चन में आप बहुत ध्यान से समझेंगे तो ऊपर जो बीस हज़ार जुड़ा हुआ है ना वो बीस परसेंट की रेट से टैक्सेबल हुआ है और नीचे जो लेस हुआ है ना वो पाँच परसेंट की रेट से टैक्सेबल हुआ है। तो गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं आपसे पंद्रह परसेंट टैक्स ले लिया है बातों बातों में। तो ठीक है, मुझे समझाना क्या था? मुझे समझाना था कि एग्रीकल्चर इनकम का समायोजन टोटल इनकम के बाद होता है और उसके बाद नीचे आके आपको लास्ट में आते हुए tax on agriculture income less भी करना है और उसके बाद आपका अड़तालीस हज़ार पाँच सौ रुपये आ जाएगा। इस क्वेश्चन में इस क्वेश्चन में इसकी टोटल इनकम पाँच लाख से ऊपर है, जैसे कि हम देख पा रहे हैं कि टी आई स्क्रीन पे छः लाख पैंसठ हज़ार है, तो आपको रिबेट वगैरह नहीं मिलेगा, जो कि पिछले दो तीन क्वेश्चनों में आपको रिबेट मिला वो नहीं मिलेगा। और आखिरी में आपको चार परसेंट हेल्थ एंड एजुकेशन के नाम पे जोड़ना ही है और उसे जोड़ के आपका आंसर पचास हज़ार चार सौ।
इतना टैक्स आपको गवर्नमेंट को जमा कराना। चलिए होप वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा, यूज़फुल लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत सारे वीडियोस अभी और आएंगे।